शक्ति। कैमरामैन अनिकेत के साथ मैं विशाल बरिस्टू, DDnews, पोखरण।
देश में जन औषधि केंद्रों के विस्तार के लिए केंद्रीय उर्वरक एवं रसायन मंत्री डॉक्टर मनसुख मांडविया ने क्रेडिट गारंटी स्कीम की शुरुआत की है। इसके जरिए Jan Aushadhi Kendra खोलने और उसके विस्तार के लिए सस्ते दर पर लोन लेना आसान हो जाएगा। इसके लिए, अ, सिडबी और, अ, पीएमबीआई के बीच एक अहम करार हुआ है। इस मौके पर केंद्रीय उर्वरक एवं रसायन मंत्री डॉक्टर मनसुख मांडविया ने कहा कि जन औषधि केंद्रों पर क्वालिटी वाली दवा मिलती है और ये गरीबों की संजीवनी है।
Jan Aushadhi Kendra खोलने और उसके विस्तार के लिए अब आसानी से लोन मिल सकेगा। इसके लिए सिडबी और पीएमबीआई के बीच एक अहम करार हुआ है। इस करार के बाद जन औषधि केंद्र के लिए 10 मिनट में 5 लाख तक का लोन मिल सकेगा और पूरी प्रक्रिया ऑनलाइन होगी। इस मौके पर केंद्रीय उर्वरक एवं रसायन मंत्री डॉक्टर मनसुख मांडविया ने क्रेडिट गारंटी स्कीम की शुरुआत की है।
थ्री लेयर सिस्टम है। एनएबीएल लैब से, जहां से, जिस फैक्ट्री से, जिस कंपनी से बैच मार्क, मार्किंग होके मेडिसिन बाहर आती है, वो उसको भी एनएबीएल लैब से टेस्ट कराना है। उसके बाद वो वेयर हाउस में आते हैं, तो वेयर हाउस में आते हैं तब भी उसका एनएबीएल लैब से टेस्ट होता है। उसके बाद जब मार्केट में जाते हैं तब भी उसका टेस्ट होता रहता है। अफोर्डेबल सस्ती मेडिसिन है, क्वालिटी मेडिसिन है।
जन औषधि केंद्रों पर हर दिन 12 लाख लोग जाते हैं और हर दिन 5 से 6 करोड़ रुपए की बिक्री होती है। जन औषधि केंद्र के जरिए लोगों को रोजगार भी मिल रहा है।
पहला MoU कोई भी Jan Aushadhi Kendra खोलने के लिए जो एंटरप्रेनर्स हैं उनको प्रोजेक्ट से रिलेटेड जो कैपिटल चाहिए, जो इनिशियल पैसा चाहिए एक दुकान को एस्टेब्लिश करने के लिए या Jan Aushadhi Kendra को एस्टेब्लिश करने के लिए, उसमें लगभग 4 लाख रुपए तक का उसको लोन मिल सकता है।
इनवॉइस के बेसिस पे आपने कुछ खरीदा है और आपकी ऑलरेडी सेल्स हो रही है, तो ये हमको एस्टैब्लिश हुआ कि आपकी चलती फिरती बिजनेस है। उसके बेसिस पे we will be able to give interest which is lower than what market today is giving. अब हमको नहीं पता कि अलग-अलग लोगों को कितना इंटरेस्ट रेट देना पड़ रहा है, बट टिपिकली हम हमारी जो जानकारी है वो 22% 25% के करीब जो आप एन बी एफ सीज और दूसरे सोर्सेज हैं वहाँ से मिलता है। हम चाहते हैं कि अनसिक्योर्ड वर्किंग कैपिटल जो है हम एक रेंज में ले आएँ, करीब 12 टू 15% की अगर आप सोचो तो that kind of range, but that has to be seen कि आपकी बिजनेस स्ट्रेंथ के ऊपर हम लोग कितना, कितना दे सकते हैं।
देश में अभी 11,000 Jan Aushadhi Kendra हैं। अगले 2 साल में 25,000 Jan Aushadhi Kendra खोलने का लक्ष्य रखा गया है ताकि लोगों को उनके घर के पास ही सस्ती दवाइयां मिल सकें। Nitendra Singh, DDnews, Delhi.
पिछले एक दशक में जिस तेजी के साथ भारतीय अर्थव्यवस्था उभरती हुई नजर आई है, वो किसी।